आज से ठीक 365 डेज पहले मैंने एक Faceless YouTube Channel स्टार्ट की विद जीरो नॉलेज। उस टाइम पे ना तो मुझे वीडियो एडिटिंग आती थी, ना ही थंबनेल्स बनाने आते थे, ना ही यूट्यूब के बारे में उतना कुछ नॉलेज था। बट जैसे जैसे टाइम बीतता गया मैंने इस चैनल पे 5 के प्लस सब्सक्राइबर्स, 9000 आवर्स का watch time and around 56 dollars भी अर्न किए हैं ओनली विद एडसेंस से। बाकी sponsorship, affiliate marketing and video editing client से भी काफी कुछ अर्न किया हूँ, जो मैं आपको इसी वीडियो में दिखाऊंगा। एंड यही नहीं बल्कि कुछ बड़े यूट्यूबर्स के साथ काम भी किया हूँ, जैसे कि ट्यूब सेंसी, कीरोटेक एटसेट्रा। अब ये सब मैंने एक साल में ही कैसे अचीव किया है, इस वीडियो में आपको एग्जैक्टली स्टेप बाय स्टेप पूरा रोड मैप दिखाऊंगा, पूरे एक साल का सफर जिसको फॉलो करके आप भी ग्रो कर सकते हो। तो फिर करते हैं स्टार्ट। ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे एक लो कंपटीशन नीश ढूंढनी थी जिसकी डिमांड मार्केट में भी होनी चाहिए। तो नीश के बारे में मुझे उतना कुछ नॉलेज तो नहीं था, इसलिए I decide to create videos like decoding YT, क्योंकि उस टाइम पे डिकोडिंग वाईटी सबसे ज्यादा ट्रेंड कर रहा था। एंड कुछ दिनों में ही मैंने अपना फर्स्ट वीडियो भी रेडी किया है, वाई गेमिंग is dying, जिसकी थंबनेल एंड वीडियो एडिटिंग बेकार से भी बेकार थी। बट धीरे धीरे करके मैंने पांच ऐसे स्ट्रेटजीज को फाइंड किया जिनका यूज करके मैंने वीडियो एडिटिंग भी सीखी, यूट्यूब पे भी ग्रो करना सीख लिया एंड वीडियो एडिटिंग के लिए क्लाइंट्स को भी हैंडल करना सीख लिया। एंड ट्रस्ट मी, अगर उस टाइम पे मुझे इन पांच स्ट्रेटजीज के बारे में पता होता तो आज मेरे चैनल पे भी लाखों में सब्सक्राइबर्स होते, जिसमें से हमारे स्ट्रेटजी नंबर वन है do it. तो आप में से भी बहुत लोग ऐसे होंगे जो बस सोच रहे होंगे कि मैं एक यूट्यूब चैनल स्टार्ट करूंगा बट कभी करेगी ही नहीं, क्योंकि वो हमेशा यही सोच रहे होते हैं कि मैं स्टार्ट कैसे करूंगा, मैं वीडियो कैसे बनाऊंगा, मुझे तो कुछ आता ही नहीं। बट ब्रो ये सब बस एक बहाने है। इसके बारे में ट्यूब सेंसी ने भी खुल के इस वीडियो में बताया है। अगर आपको यूट्यूब पे आना है तो स्टार्ट कीजिए, वीडियोस बनाना स्टार्ट कीजिए, क्योंकि अगर आप वीडियोस ही नहीं बनाओगे तो आप ग्रो कैसे करोगे। एंड स्टार्ट करने के बाद स्ट्रेटजी नंबर टू को भी यूज कर लेना, जो कि है ट्रेंडिंग टॉपिक्स। तो जब आप अपना फर्स्ट वीडियो बनाओगे तो मेक श्योर वो या तो ट्रेंडिंग टॉपिक होना चाहिए या फिर सर्चेबल टॉपिक होना चाहिए, जिससे आपके चैनल पे स्टार्टिंग के ऑडियंस आ जाएगी। एंड मेक श्योर कि वो वीडियो वैल्यूएबल एंड इन्फॉर्मेटिव होना चाहिए, क्योंकि अगर आप स्टार्टिंग के वीडियोस में ही क्लिक बेट करोगे या फिर स्पैम करोगे तो आपको सब्सक्राइब कौन ही करेगा। एंड ये थी हमारी strategy number three, valuable and informative content, जिसको बनाने के लिए आपको स्ट्रेटजी नंबर फोर को यूज करना होगा, जो कि है कंसिस्टेंसी। तो जब आप अपना फर्स्ट वीडियो बनाओगे, I know कि उसमें ना तो उतनी अच्छी वीडियो एडिटिंग होगी ना ही उतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन होगी। फॉर एग्जाम्पल अगर आप मेरे एक साल पुराने वीडियोस एंड आज की वीडियोस को कंपेयर करोगे तो उनमें जमीन आसमान का फर्क है। एंड ये पॉसिबल हो पाया कंसिस्टेंसी की हेल्प से। तो स्टार्टिंग में आपको बढ़िया कंसिस्टेंसी के साथ वीडियोस बनाने होंगे, भले ही आपके व्यूज जीरो ही क्यों ना आते होंगे। बढ़िया कंसिस्टेंसी को मेंटेन करने से आप में डे बाय डे इंप्रूवमेंट ही आ जाएगी। एंड आते हैं स्ट्रेटजी नंबर फाइव पे, जो कि हर एक क्रिएटर के लिए हेल्पफुल रहने वाली है, एवरग्रीन कंटेंट। तो जब आपके skills day by day improve होते जाएंगे then उसके बाद आपको एवरग्रीन कंटेंट को टारगेट करना होगा। आपको उन्हीं वीडियोस पे फोकस करना होगा जो आपको लाइफ टाइम व्यूज दे देगी। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको अपने चैनल के लास्ट 48 आवर्स के व्यूज दिखाऊंगा तो उनमें टॉप वन पे ये वीडियो रैंक कर रहा है, जबकि इस वीडियो को मैंने नाइन मंथ्स पहले अपलोड किया है। एंड यही पावर है एवरग्रीन कंटेंट का। सो और भी कुछ स्ट्रेटजीज है जिनकी वजह से ये चैनल ग्रो हो पाई है, तो उन स्ट्रेटजीज को इस वीडियो के पार्ट टू में डिस्कस करेंगे। बट उससे पहले आते हैं इस चैनल के रेवेन्यू पे।
तो इस चैनल पे मैंने फोर बेसिक वेज से अर्न किया है। सबसे पहले एडसेंस एंड उसके बाद स्पॉन्सरशिप्स एंड उसके बाद एफिलिएट मार्केटिंग एंड लास्ट में वीडियो एडिटिंग क्लाइंट्स। तो एडसेंस का तो मैंने आपको पहले ही दिखाया है फिफ्टी सिक्स डॉलर जो कि इंडियन रुपीज में बनते हैं अराउंड फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड के आसपास। बाकी अगर बात करें स्पॉन्सरशिप्स की तो इस चैनल पे मैंने अब तक चार ही स्पॉन्सरशिप्स किए हैं, जिनमें से मैंने अराउंड सेवन थाउजेंड के आसपास ही कमाया है क्योंकि चैनल अभी उतनी बड़ी नहीं है। बाकी अगर बात करें वीडियो एडिटिंग क्लाइंट्स की तो वीडियो एडिटिंग क्लाइंट से ही मैंने अब तक सबसे ज्यादा अर्न किया है अराउंड फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास। करंटली मेरे पास सिक्स क्लाइंट्स है वीडियो एडिटिंग के लिए जो मुझसे रेगुलर एडिट्स लेते हैं टू हंड्रेड रुपीज पर मिनट की रेट पे। बाकी अगर बात करें एफिलिएट मार्केटिंग की तो एफिलिएट मार्केटिंग से मैंने अब तक जीरो रुपीज भी अर्न नहीं किए हैं, बिकॉज एफिलिएट मार्केटिंग को तो मैंने स्टार्ट किया था बट किसी ने हमारे प्रोडक्ट्स परचेज ही नहीं किए हैं। तो टोटल ओवरऑल हमने इस चैनल से अराउंड ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के आसपास ही अर्न किया है। तो यही था मेरे पूरे एक साल का सफर, जो भी मैंने पूरे एक साल में सीखा है वो मैंने आपको बस इसी वीडियो में बताया है। बाकी अगर आप इस वीडियो का पार्ट टू भी चाहते हो तो कमेंट्स में स्पैम कर लेना, पार्ट टू मैं बना लूंगा।